भारतीय युवा क्या है? भारतीय युवा बेचारा इतना मौन हो चुका है, उसे समझ नहीं आ रहा है मैं करूं तो क्या करूं। है, सरकार के खिलाफ बोले तो हो सकता है नौकरियों में दिक्कत दे दे, और ना बोले, किसी के बोलने का इंतजार करे तो फालतू के कमेंट कर दे। अरे आप चाह क्या रहे हो यार, मतलब आपका ही हक है, आपको वोट डालने का अधिकार है, तो आप अपने वोट की ताकत क्यों नहीं बताते? नमस्कार दोस्तों, मैं भी कभी कभार सोचता हूं कि मुझे क्या करना है, मुझे सिर्फ पढ़ा कर निकल जाना चाहिए, मुझे वर्तमान सरकार के कार्यक्रमों पर हस्तक्षेप नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि जैसे कि सारा देश मौन है वैसे मुझे भी मौन हो जाना चाहिए। लेकिन जब मैं घर जाता हूं और मेरी अंतरात्मा को ये बताता हूं कि मैंने आज ये किया मेरी अंतरात्मा के विरुद्ध, तो मेरी अंतरात्मा कहीं ना कहीं हाथ होती है और मुझे कोसती नजर आती है कि अगर करोड़ों अनभक्तों की तरह और गोदी मीडिया की तरह हर एक इंसान ऐसे ही मौन हो गया तो इस देश का तो बंटाधार हो जाएगा। अगर इस देश में आने वाले समय में सरकार के खिलाफ कोई भी आवाज ना उठी तो फिर आने वाले समय में उठने से पहले वैसे ही दबा दी जाएगी। अगर ये देश में बोलने की स्वतंत्रता नहीं है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता नहीं है, या फिर लोग इस बात को लेकर डरे हुए हैं कि हम अगर सरकार के खिलाफ बोलेंगे तो हमें जेल में डाल दिया जाएगा या हमारे ऊपर कोई केस चला दिया जाएगा, तो ये बहुत ही दुर्भाग्य की बात है इस देश में अगर ऐसा चल रहा है हकीकत में। तो युवा क्या है, वर्तमान में युवा तो मौन धारण किए हुए, उसने तो मुंह खोलना ही नहीं है, क्योंकि युवा के पास बोलने की शक्ति नहीं है। युवाओं को तो वर्तमान में बहुत सारे मुद्दे चल रहे हैं, उनके ऊपर भटका दिया जाता है, लेकिन फिर भी अगर कोई ना बोलेगा तो कोई तो बोलेगा। अगर कोई ना बोलेगा इस देश में तो इस देश का क्या होगा? क्या विश्व गुरु के रूप में हम सिर्फ सपने ही देखते रहेंगे या फिर कभी भारत विश्व गुरु के रूप में बन पाएगा? लेकिन फिर मुझे ये भी याद आता है कि ये करोड़ों लाखों बेरोजगार युवाएं कोई अडानी अंबानी के बच्चे नहीं है, ये बच्चे हैं गरीब मजदूर के बच्चे हैं, तो गरीब किसान के बच्चे हैं, जिन्होंने एक वक्त का कम खाना खाकर अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए भेजा है ताकि वो अधिकारी बने और देश की सेवा करे। मगर वो कड़कती धूप में, भरी बरसात में कठोर मेहनत करता है इसी उम्मीद में कि मेरा बच्चा अधिकारी बने। लेकिन अगर उसको ये पता चलेगा कि देश में तो पेपर लीक हो रहा है और पंद्रह पंद्रह लाख में पेपर बिक जाते हैं, भर्तियां तो वादे तो किए जाते हैं दो दो करोड़ रोजगार देने के, लेकिन वो रोजगार अस्तित्व में कभी नहीं आते। अगर उनको ये पता चलेगा तो आने वाले समय में ना तो गरीब मजदूर अपने बेटों बेटियों को पढ़ाने वाला है, ना ही किसान अपने बेटे बेटियों को पढ़ाने वाला है। वो पढ़ाने से अच्छा खेती और किसानी करवाएगा, क्योंकि अगर रोजगार ही नहीं मिल रहा है तो क्या फायदा पढ़ा कर, क्योंकि वो तो एक तरफ से निर्धन वैसे भी हो चुका है, लेकिन वो समझता है कि किसानी में क्या दिक्कत है, मजदूरी में क्या दिक्कत है, इसलिए अपने बच्चों का भविष्य उज्जवल करना चाहता है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये आप हाल ही REPORT की सूचनाएं देख सकते हो। हालिया REPORT जो ILO की REPORT आई है, इसमें मेंशन किया गया है कि भारत का लगभग हर सौ व्यक्ति में से तिरासी व्यक्ति बेरोजगार है, मतलब तिरासी सौ व्यक्तियों में से तिरासी युवा बेरोजगार टहल रहे हैं। आप स्थिति देख सकते हो। वर्तमान सरकार के ऊपर मैं हस्तक्षेप कभी नहीं लगाता कि मैं वर्तमान सरकार को लेकर उनके ऊपर हस्तक्षेप लगाऊं, इतनी मेरी औकात नहीं है, ना ही मेरी हिम्मत है। लेकिन मेरी अंतरात्मा ये कभी नहीं मानती कि जब ऐसे हालात देखता हूं। आप कहते हो कि उस सरकार ने ऐसा नहीं किया, लेकिन आप तो करो। आपकी हालत देखो, दो हजार में जहां पैंतीस परसेंट बेरोजगार युवा बेरोजगार थे, वही दो हजार बाईस में देख लो पैंसठ परसेंट। ये आंकड़ा तो गलत नहीं हो सकता। यह तो मैं अपने मन की बात नहीं कह रहा हूं, मन की बात में ये मैं मैं अपनी मन की बात बिल्कुल नहीं कहता। मन की बात कहने का अधिकार आप है, लेकिन बेरोजगारी के ऊपर आप बात कभी नहीं करते मन की बात में। कभी कर लो, ये देख लो, पढ़े लिखे होने के बावजूद नो, सरकारी नौकरी नहीं मिल रही, ये हकीकत है। सरकारी नौकरी, ये लड़कों लड़के हैं बासठ परसेंट, लड़कियां हैं सेवेंटी सिक्स परसेंट। ये देश की हालत है। ये देखो आप, यूपी में पेपर लीक हो रहा है, मिलेगी कहां से? मतलब भर्तियां मिलेगी कहां से, नौकरियां मिलेगी कहां से? पेपर लीक हो जाते हैं। जहां साठ हजार पद भरे होने चाहिए वहां पर आप, आप लगभग अड़तालीस लाख फॉर्म डाले जाते हैं। तो किस किस को, मतलब किस किस को रोजगार मिलेगा, ये तो कोई वो ही नहीं कर रहा है। आप यूपी की बात क्यों करो, एमपी की बात कर लो। एमपी में भी देख लो आप, पंद्रह पंद्रह लाख रुपए में पटवारी की सीटें बिक गई, लेकिन किसने बेचा, कैसे बेचा, कोई पता नहीं। मैं किसी ऊपर बैठे अधिकारियों पर या सीनियर जो वर्तमान सीएम है उनके ऊपर हस्तक्षेप नहीं लगा रहा हूं, मैं लगा रहा हूं कि ये भ्रष्टाचार हो कैसे रहा है। आपकी सरकार है तो आप जांच क्यों नहीं करते, फिर आपकी फाइलें कैसे चल जाती। ये मैं कोई हस्तक्षेप नहीं लगा रहा हूं किसी सरकार। राजस्थान में देख लो, चाहे छत्तीसगढ़ में देख लो, झारखंड में देख लो, हर जगह पेपर लीक की घटनाएं हो रही। रोजगार मिलेंगे कहां से, सरकारी नौकरियां आएंगी कहां से? ये देखो आप, एक करोड़ सरकारी पद खाली है, लेकिन एक करोड़ जब केंद्र और राज्य के मिलाकर सरकारी पद खाली है तो इन्हें भरे क्यों नहीं जाते? क्या दिक्कत है? दूसरे देशों में देखो भाई, नौ से पंद्रह परसेंट तक हर एक सरकार में, किसी भी देश में जाकर देख लो, वहां पर सरकारी पद भरे होते हैं। लेकिन भारत की स्थिति देखो, तीन से चार परसेंट मात्र पद पूरी रूप से वो भी भरे हुए नहीं है। ये भी पद खाली पड़े हैं, लेकिन इन्हें भरने वाला कौन? अपनी स्थिति तो ऐसी हो गई भाई साहब, अफ्रीका के उत्तरी देशों जैसी। थोड़े दिन बाद अफ्रीका जैसी हो जाएगी, उत्तरी देश तो छोड़ो, पूरे अफ्रीका जैसी अपनी हालत हो जाएगी अगर वर्तमान में सही समय रहते हमने आवाज ना उठाई या सही समय रहकर सरकार को नहीं चेताया। प्राइवेट जॉब ठीक है, सरकारी जॉब नहीं दे पा रहा है तो आप प्राइवेट जॉब दे दो। प्राइवेट जॉब देंगे कैसे? प्राइवेट जॉब के लिए इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ करना पड़ेगा। जहां जीडीपी एक तरफ नीचे जा रही है, महंगाई एक तरफ ऊपर जा रही है, तो पैसा है कहां हमारे पास? है सारा पैसा है वो प्राइवेट कंपनियां थी उनको दे दिया आपने, प्राइवेट पूरा सारा पैसा है वो प्राइवेट सेक्टर में चला गया, क्योंकि आपने सरी सभी सरकारी चीजों का क्या कर दिया, प्राइवेटेशन कर दिया है ना। और वो पैसा अब सरकार के पास क्या बचा है? रेल देख लो, कोई भी बिजनेस उठा के देख लो, सीधा क्या प्राइवेट लोगों के पास जा रहा है। प्राइवेट लोग कौन? गिने चुने अडानी, अंबानी। आपको पता है अडानी की नैया डूब रही थी, लेकिन नैया डूबती डूबती बच गई। कैसे बच गई?
कोई तो मंत्र फूका होगा, कोई मंत्र नहीं फूका, क्योंकि अगर अडानी की नैया बचानी है तो जॉब नहीं देना है, सीधी बात है। क्योंकि अडानी की नैया क्यों बचानी है? क्योंकि इलेक्ट्रल बॉन्ड के नाम पर फिर भ्रष्टाचार कैसे होगा, करोड़ों रुपए का चंदा कैसे मिलेगा पार्टी को, और पार्टी फिर चुनाव प्रचार में पैसे कहां से लगाएगी? यहीं से तो लगाएगी अपने प्यारे मित्रों से। अगर मित्रों का साथ नहीं दिया तो फिर प्रचार में साथ कौन देगा? इसलिए भाई हमें जॉब थोड़ी नहीं मिलने वाली, हमें जॉब तब मिलेगी जब सरकार अपने मित्रों की तरफ से ध्यान खींचेगी। लेकिन सरकार तो ये खींचने के लिए तैयार नहीं है। देश का युवा भले ही आत्महत्या करके मर जाए या कुछ हो जाए, चाहे लाठी खाए चाहे धरने पर बैठे, कोई मतलब नहीं है सरकार को। सरकार को मतलब है कि अपने मित्रों से, क्योंकि वो ही नहीं पाल लगाते हैं और वो ही एक दूसरे का साथ दे रहे हैं। इसलिए भाई हमें जॉब थोड़ी नहीं मिलने वाली, हमें जॉब तब मिलेगी जब सरकार अपने मित्रों की तरफ से ध्यान खींचेगी। लेकिन सरकार तो ये खींचने के लिए तैयार नहीं है। देश का युवा भले ही आत्महत्या करके मर जाए या कुछ हो जाए, चाहे लाठी खाए चाहे धरने पर बैठे, कोई मतलब नहीं है सरकार को। सरकार को मतलब है कि अपने मित्रों से, क्योंकि वो ही नहीं पाल लगाते हैं और वो ही एक दूसरे का साथ दे रहे हैं। भारतीय युवा क्या है? भारतीय युवा बेचारा इतना मौन हो चुका है, उसे समझ नहीं आ रहा है मैं करूं तो क्या करूं। है? सरकार के खिलाफ बोले तो हो सकता है नौकरियों में दिक्कत दे दे, और ना बोले, किसी के बोलने का इंतजार करे तो फालतू के कमेंट कर दे। अरे आप चाह क्या रहे हो यार, मतलब आपका ही हक है, आपको वोट डालने का अधिकार है, तो आप अपने वोट की ताकत क्यों नहीं बताते? आप सरकार पर अंकुश क्यों नहीं लगा सकते? सरकार को अगर आप चाहते हैं कि सरकार अपने हिसाब से चले, क्योंकि सरकार किसी पार्टी की नहीं है, किसी एक इंसान की नहीं, पार्टी की तो छोड़ो, वर्तमान में सरकार जो है वो एक इंसान पर केंद्रित हो गई। क्या ऐसी सरकार होती है? ऐसी सरकार बिल्कुल नहीं होती। युवा जब तक जागेगा नहीं, बोलेगा नहीं, अपने हक के लिए नहीं लड़ेगा, तो कैसे इस देश में परिवर्तन आएगा? अगर युवा ही मौन खड़ा रहेगा, अगर अभी तो तिरासी परसेंट बेरोजगारी दिख रही, आने वाले समय में आपको हंड्रेड परसेंट बेरोजगारी नजर आएगी। सरकारी पदों तो पदों को तो भूल जाओ आप, जहां नौकरियां पंद्रह पंद्रह लाख में बिक रही हैं पटवारी सरी की, वहां आईएएस की नौकरी भी आने वाले समय में बिकने वाली है, डीसी डीएसपी की नौकरी भी बिकने वाली है। फिर आप पढ़ते रहो, किताबों को छानते रहो और ये पूछते रहना कि सर ये वीडियो पढ़ाई लिखाई में क्या काम आएगी। अरे भैया अगर देश में पेपर ही नहीं होंगे तो पढ़ाई लिखाई का क्या करेगा, चार्ट डालेगा। अरे भैया जागो, अगर अभी नहीं जाग पाए आप तो कब जागोगे? अपनी मौन अवस्था को छोड़ो और जागो और अपने हिसाब से कमेंट करो, अपने हिसाब से ट्वीट करो और अपने हिसाब से जागृति फैलाओ, ताकि सरकार पर लगाम लगाई जा सके। अगर सरकार का रवैया ऐसा ही रहा ना, आने वाले समय में सच बता रहा हूं कि आप भले ही कुछ भी कर लो, पढ़ते रहो, कितनी मेहनत करो, अभी क्या कम मेहनत करते हो, दस दस साल हो गए सबको, दस दस साल, सात सात आठ साल कैसे कैसे गुजारा कर रहे हो इसी उम्मीद में कि आज नहीं तो कल नौकरी लग जाएगी। लेकिन नौकरियों का कोई आता पता नहीं, एक साल आती, दस साल नहीं आती।
अगर सिस्टम को सुधारना है तो युवाओं को जागृत होना पड़ेगा भाई मेरे। अगर युवा नहीं जागृत होंगे भाई बहनों तो फिर कौन जागृत होगा? इस देश का कुछ नहीं होने वाला। क्या इस देश के जो बलिदान दिए थे महापुरुषों ने, वो बलिदान व्यर्थ चले जाएंगे? क्या अंग्रेजों की गुलामी से हमें इसीलिए आजाद किया था कि आने वाले आने वाले समय में हमारी पीढ़ी को फिर बेरोजगारी में धकेल दिया जाएगा या भ्रष्टाचारी सरकार बनकर कोई भी वो भ्रष्टाचार में लिप्त हो जाएगी और किसी एक ही इंसान के हाथ में सत्ता केंद्रित हो जाएगी? क्या इसीलिए हमारे देश को आजाद किया था चंद्रशेखर आजाद ने, भगत सिंह ने या टांट्या भील ने? इसीलिए अपने प्राणों की इन्होंने आहुति दी थी। क्या इसी दिन के लिए आहुति दी थी? नहीं दी थी बिल्कुल। इसीलिए ये सोचिए तो इन्होंने कभी देश के लिए आहुति नहीं दी थी। जब भगत सिंह आजाद, भगत सिंह को देख लो आप, अपनी भरी जवानी में जिन्होंने देश के लिए कुर्बानी दे दी, बलिदान दे दिया, क्या अब इस देश में भगत सिंह नहीं है, अब चंद्रशेखर आजाद नहीं है, या अब इस देश में टंट्या भील नहीं है जो अपने हक के लिए आवाज उठा सके? जो अपने हक के लिए आवाज नहीं उठा सकता वो किसी काम का नहीं। ध्यान रखना, आपके हक के लिए, आपके लड़ने के लिए कोई और नहीं आने वाला। अगर इस टाइप की हालत रही, मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूं कि सरकार के खिलाफ जाओ, कि आंदोलन कर दो, ये कर दो, लेकिन कम से कम नहीं इतना तो करो कि सरकार रोजगार दे, सरकारी नहीं तो भैया प्राइवेट दे, लेकिन ये तो ना बोले जाकर के पकोड़े तल लो, चाय का ठेला खोल लो, ऐसी बात है, फालतू बातें तो ना करे यार। तुमने अपना जीवन दिया है, अपने माँ बाप का पैसा लगाया, आपको पता है पैसा कैसे आता है और बेरोजगारी क्या होती है, ये आपसे अच्छा कौन जानता है। अगर आप अभी नहीं जागे तो फिर जागोगे कब? अभी मौका है जागने का और उन महापुरुषों का बलिदान को व्यर्थ न जाने का। जिन महापुरुषों ने विश्व गुरु के रूप में भारत की कल्पना की थी, उस भारत को साकार करने का, उस विश्व गुरु भारत के रूप में भारत को विकास करने का अभी मौका है। तो जागो मेरे दोस्तों और बेरोजगारी पर कुछ कमेंट करो, हस्तक्षेप लगाओ और कुछ तो करो यार, कुछ तो परिवर्तन लाओ, कुछ तो आवाज उठाओ, आवाज उठाओ, नहीं तो फिर आने वाले समय में वैसे भी आपकी आवाज नहीं उठने वाली। तो जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं फिर, क्या कर सकते हैं।